दिल्ली एर्पोर्ट के पास औरे की वज़े से विजिबिलिटी बेहत कम रही है जिसकी वज़े से काई उड़ानों को डाइवर्च करना पड़ा है तो उतरभारत के काई राज्यों में आप देख पा रहें कि किस तरीके से विजिबिलिटी जीरो के बराबर होती नजर आ रही है घने कोरे का कहर यहां पर लोगों को सतारा है उतरपदेश और राजस्थान ऐसे काई राज्यों हैं जहां पर इस तरीके से विजिबिलिटी बि से सडक, रेल और हवाई सफर मुश्किल हो गया है, तो आप देखिए कहां कहां पर घने कोहरे का अलर्ट है, ग्राफिकली हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, कौन कौन सिर्राज्य फिलाल सबसे ज़्यादर प्रभावित नदर आ रहे हैं, पंजाब, चंडिगर, हरिय इनाणा, दिल्ली, राजस्थान, उत्तरप्रदेश और इस तरह आप देखिए, लागलाइन, मानिपूर और मिजोरग, यह तमाम ऐसे इलाके हैं, जहां पर फिलाल जो है, घने कोहरे का कहर जारी है, घने कोहरे का अलर्ट जारी किया गया है, विजिबिलिटी बेयत कम नज आ रही है, तमांग ट्वेने बेदी से चल रही है, तो वहीं सडकों पर गाड़ियों की रफ्तार भी थम गई है, साथी हवाई सफर पर भी बुरी तरह से इसका प्रभाब नज़र आ रहा है, ग्राफिकली हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, कि कहां कहां पर घने को पर घने के वज़े से अलर्ट जारी किया गया है, और इस बीच देखें, बड़ी खबर आ रही है, गुनाबस हास्ते की जांच की आदेश दे दिये गाए है, मदपदेश के मुख्य मंतुरी ने जांच की आदेश दे दिये हैं, आपको बता दें की ट्रक को और एक बस की आ पर चालाख मुआदे का भी एलान मृत्तक के परिजनों को किया गया है, घायलों को 50-50 अजार रुपे आर्थिक मदद की घोशना की गई है, जिनका इलाज गुना के जिला स्पिताल में फिलाल चल रहा है, तो आमने सामने की टकर में बस गिर जाती है, जिसके बाद बस में आग लग जाती है, जानकारी मिल पा रहे है कि इसमें 30 लोग सबारते है, हालांकि अब इस पूरे हादसे की जांच की आदेश दे दिये गाए हैं, तो मदपदेश के गुना में देखिए किस तरीके से दर्तनाक सड़ा का आदिसा हुआ है, जिसके जांच की आदेश दे दि आग लिए है, मृतक के परिजनों को 4-4 लाख मुआफजे का एलान किया गया है, 12 लोगों की बहुत की खबर है, 14 लोग घायल बताय जा रहे हैं, हालांकि ये भी जानकारी मिल पा रहे हैं, कि मरने वालों का आँकड़ा बढ़ सकता है, और जिस तरीके से हमारे सयोगी भी जानकारी दे रहे थे कि मरने वालों का आँकड़ा तेरा पहुंच चुका है, लेकिन मुख्यमंत्य ने खुद इस हाथ से का संग्यान लिया है, मृतक के परिजनों को 4-4 लाख मुआफजे का एलान भी किया गया